नमस्ते वेबमास्टर्स, हमारी इस वीडियो श्रृंखला में आप सभी का स्वागत है। हमारा आज का प्रश्न हमसे पूछा है मोहन ने। मोहन पूछते हैं, गूगल पर SEO यानी कि सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन कैसे काम करता है? मैं गूगल सर्च पर ऑर्गेनिक ट्रैफिक कैसे बढ़ाऊं? तो मोहन जी, एकदम सौ टके का सवाल है आपका और शायद हर वेबमास्टर ये जानना चाहता है। तो ऐसा है कि ये एक सवाल है जिसका कोई छोटा सा जवाब नहीं है। हम इस विषय के बारे में एक घंटे का लंबा वीडियो भी बना सकते हैं और तब भी वो सर्च इंजन ऑप्टिमाइजेशन की विशाल दुनिया में हर चीज़ के बारे में बात करने के लिए पर्याप्त नहीं होगा। ऐसे सवालों के जवाब देने में मदद के लिए हमने हाल ही में हमारी SEO Starter guide को अपडेट किया है, जो कि अब हिंदी में भी उपलब्ध है। हालांकि कुछ बुनियादी दिशा निर्देश हैं जिनका आप अनुसरण कर सकते हैं। तो सबसे पहला, उच्च गुणवत्ता वाले कंटेंट का कोई विकल्प नहीं है। अपने यूज़र्स के लिए लिखें, उनकी भाषा में लिखें और उन विषयों पर लिखें जो आपके मन के हों और साथ-साथ आपके यूज़र्स के हित में हों। एक शानदार वेबसाइट बनाने में पहला कदम है आपके यूज़र्स के लिए अच्छी क्वालिटी वाला कंटेंट बनाना। दूसरा, मोबाइल पर फोकस। ये दिखाने के लिए पर्याप्त प्रमाण है कि अधिकांश यूज़र्स अपने मोबाइल का उपयोग कर कंटेंट सर्च करते हैं। अगर आपको ये साफ पता है कि आपके अधिकांश यूज़र्स और पाठक डेस्कटॉप का उपयोग करते हैं, तब तो बात अलग है। अगर ऐसा नहीं है तो आपको मोबाइल फ्रेंडली वेबसाइट बनाने पर ध्यान देना चाहिए। तीसरा, अलग और सटीक पेज टाइटल बनाएं। कृपया एक ऐसे टाइटल का चयन करने से बचें जिसका पेज के कंटेंट से कोई संबंध नहीं है। अपनी साइट के अलग-अलग पेजेस में एक ही टाइटल टैग का उपयोग करने से बचें। अत्यधिक लंबे टाइटल ना लिखें क्योंकि ये आपके यूज़र्स के लिए बेकार हो सकते हैं। और आखिरी बात, अपने टाइटल टैग में कीवर्ड स्टफिंग ना करें। चौथा, बेहतर डिस्क्रिप्शन लिखें। हर पेज के लिए यूनिक डिस्क्रिप्शन का उपयोग करके पेज के कंटेंट को सटीक रूप से सारांशित करें। आपको ऐसा डिस्क्रिप्शन मेटा टैग लिखने से बचना चाहिए जिसका पेज के कंटेंट से कोई संबंध नहीं है। पांचवा, गूगल सर्च कंसोल का उपयोग करें। गूगल सर्च कंसोल गूगल की तरफ से एक निःशुल्क टूल है जो आपको अपनी वेबसाइट के बारे में काफ़ी अहम और काम की जानकारी देता है। सर्च कंसोल आपको सूचित करता है अगर आपकी वेबसाइट में कुछ भी गड़बड़ है, जैसे कि हैक किए गए पेजेस की वार्निंग या किसी भी मैनुअल एक्शन के बारे में संदेश। इसके अलावा भी कुछ अत्यधिक उपयोगी टूल्स हैं जैसे कि fetch as Google, test site map या स्ट्रक्चर्ड डेटा हाईलाइटर। ये ऐसे टूल्स हैं जो आपको तेज़, यूज़र फ्रेंडली और बेहतरीन वेबसाइट बनाने में मदद कर सकते हैं।
तो ये कुछ चीज़ें हैं जिनका आप ध्यान रख सकते हैं। जैसा कि मैंने पहले कहा, इस सवाल का जवाब ऐसे तो बहुत लंबा हो सकता है, पर आपकी मदद करने के लिए हम नीचे अपनी नई SEO Starter guide की लिंक शेयर कर रहे हैं। आशा है कि इससे आपको फ़ायदा होगा। अगर आपके पास आगे कोई भी और प्रश्न हो तो आप हमारी इंडिया जी प्लस कम्युनिटी या वेबमास्टर हिंदी प्रॉडक्ट फोरम पर अपने प्रश्न पूछ सकते हैं, जिनकी लिंक हम नीचे डिस्क्रिप्शन में शेयर करेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, कमेंट करें। ऐसे ही और वीडियोस के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसा ही एक और वीडियो हम आपके लिए जल्द लेकर आएंगे। तब तक के लिए नमस्कार।